Hello friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हम बनाएँगे suji ka dhokla. ये ढोकला बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। बच्चे बड़े सबको बहुत ही पसंद है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ 200 ग्राम दही लिया, एक कटोरी और दो हरी मिर्ची, एक इंच टुकड़ा अदरक। मैं ये दही का साथ हरी मिर्ची और अदरक को मिक्सी में फेंट लेंगे। आप चाहे एक चम्मच अदरक पेस्ट और हरी मिर्ची भी पेस्ट करके ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ा से एक बाउल ले लिया और इसमें उसी कटोरी का नाप के ही एक कटोरी बारीक वाला सूजी लिया। आपका पास अगर बारीक वाला सूजी ना हो तो मोटा वाला सूजी भी ले सकता है, लेकिन उसे एक बार ज़रूर आप मिक्सी पे ग्राइंड कर लेना। इस सूजी में डालेंगे हमने जो दही मिक्सी में फेंट लिया तो वो दही डालेंगे और चम्मच से अच्छी तरह मिला देंगे। और इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक और एक टीस्पून पिसी हुई चीनी। ये सारी चीज़ को मिला के हम अभी पंद्रह मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। यहाँ पर मैंने एक बड़ा से भगोना ले लिया और इसमें एक कांटा डाल देंगे या कोई भी स्टैंड डाल सकते हो और उसमें पानी डाल के ढक्कन लगा के इसे हम उबालाने देते हैं। पंद्रह मिनट हो गया, देखिए सूजी अच्छे से फूल गया। अभी इसे और एक बार अच्छी तरह हम फेंट लेते हैं। ये पेस्ट अभी थोड़ा से गाढ़ा दिख रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, तो हम इसमें और एक टेबलस्पून पानी मिला के और एक बार फेंट लेंगे और फेंट के एक साइड पे से रख देंगे। मैंने यहाँ पे छोटा से एक बर्तन ले लिया जिसमें हम बैटर डाल के स्टीम करेंगे। आप चाहे केक टिन भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी तेल डाल के अच्छे से ये बर्तन को ब्रश कर लेंगे ताकि ये नीचे से चिपक ना जाए। अब ये बर्तन रेडी हो गया स्टीम करने के लिए। अभी जो बैटर है और एक बार मिक्स कर लेते हैं और बैटर में डालेंगे एक टीस्पून इनो फ्रूट सॉल्ट और इस पे डाल देते थोड़ी सी पानी ताकि जल्दी से एक्टिवेट हो जाए। और ये बैटर के साथ अच्छी तरह हम इसे मिक्स कर देंगे। इनो मिक्स करने के बाद हमें बहुत ज़्यादा देर तक फेंटना नहीं, जस्ट इनो अच्छी तरह मिक्स हो जाए और ज़्यादा देर तक छोड़ भी नहीं देना, नहीं तो इसका एक्टिवेटनेस ख़त्म हो जाएगा। इसे फटाफट दूसरा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
और ऐसे थोड़ा टैप कर लेंगे ताकि नीचे से अच्छी तरह सेट हो जाए। देखिए पानी अच्छी तरह बॉईल हो गया। अब बर्तन स्टैंड का ऊपर बैठा के ढक देंगे और 20 मिनट के लिए इसे स्टीम होने देंगे। 20 मिनट हो गया, ढक्कन निकाल लेते हैं और एक टूथपिक से इसे हम चेक कर लेंगे। देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ गया, इसका मतलब प्रॉपरली स्टीम हो गया। अब हम इसको निकाल के ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम इसे पीसेस करके काट लेंगे। ये ढोकला ठंडा हो गया। अब एक चाकू से इसको चारों तरफ इस तरह थोड़ा लूज कर लेंगे और इसका ऊपर एक प्लेट बैठा के इसे पलट देंगे और पलट के इस तरह टैप मारेंगे। टैप मारने से आराम से निकल आएगा। देखिए कितना अच्छा जालीदार ढोकला बन के रेडी है। इसको अभी पीसेस करके काट लेंगे। छोटे बड़े आप जिस तरह पीसेस करके काट सकते हैं अपना मर्जी से काटिए। आप इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन हरी मिर्ची लिया और हरी मिर्ची को बीच में चीर देंगे और इससे बीज निकाल लेंगे। तड़का के लिए एक कढ़ाई गरम कर लिया और इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल गरम होते ही डालेंगे एक टीस्पून राई के दाना। जब राई के दाना चटकने लगे तब डाल देंगे कुछ कड़ी पत्ता और स्लिट किया हुआ हरी मिर्ची। ये थोड़ा से फ्राई हो जाए उसके बाद डाल देंगे एक टेबलस्पून तिल। तड़का में तिल डालने से ये तड़का बहुत ही टेस्टी होता है। और ये सारे चीज़ फ्राई हो गया। अब इसको डाल देंगे जो काटी हुई ढोकला है उसका ऊपर चम्मच भर के डाल देंगे। ये ढोकला आपके मनपसंद चटनी या सॉस से खा सकता है, नहीं तो ऐसा ही खाया जा सकता है। ये ऐसा भी बहुत टेस्टी लगता है। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए अपना दोस्तों के साथ। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। आप सब अपना ख्याल रखिए। बाय।